मुझे हमेशा से यह यकीन था कि मैं अमीर बनने जा रहा हूँ. मैंने कभी भी इस पर एक मिनट भी शक नहीं किया. पूरी दुनिया में ऐसे कई लोग होंगे, जिन्होंने अपनी प्रतिभा के दम पर एक नया इतिहास रचा है. ऐसे ही एक शक्स हैं, जिनका नाम है वारिन बफे, आएए उनके मोटिवेशनल विचार जाने. जोखिन तब होता है, जब आपको पता नहो की आप कर क्या रही हैं. मैं साथ फुट की दूरी को पार करने की नहीं सोचता. मैं बस एक फुट की दूरी को देखता हूँ, जिसे मैं पार कर सकूँ. एकल आय पर निर्भर कभी नहीं रहना चाहिए. दूसरा स्रोत बनाने के लिए निवेश करें. जिदि आप उन चीजों को खरीदते हैं, जिनकी आपको जरूरत नहीं है, तो शीघर ही आपको उन चीजों को बेचना पड़ेगा जिनकी आपको जरूरत है. आज का निवेशक कल की बढ़त से फाइदा नहीं कमाता. मैं जिन भी अरब्तियों को जानता हूँ पैसा, उनके अंदर एक बुनियादी लक्षन लाता है. अगर वे पहले मुर्ख थे, तो अर्बों डालर के बाद भी मुर्ख है. यदि कोई आज पेड की छाव में बैठा है, तो इसकी बज़ए है कि किसी ने बहुत समय पहले एक पेड लगाया हूँ. केवल उसी चीज को खरी दिये, जिसे आप अगले दस साल तक खुशी से रखेंगे. मैं महेंगे पपड़े खरीदता हूँ, लेकिन वो मेरे उपर सस्ते दिखते हैं. खुद से बहतर लोगों के साथ समय पिताना हमेशा अच्छा होता है. ऐसे लोगों को समयोगी बनाए जिनका व्यभार आप से अच्छा हो. आप उस दिशा में कदम बढ़ा लेंगे. अगर बिजनिस अच्छा होने लग जाता है, तो स्ताथ अपने हाँ अच्छे करने लगते हैं. ज्वार चले जाने के बाद ही पता लगता है कि कौन लोग नंगे तैर रहे थे. अपनी सांख बनाने में 20 साल लग जाते हैं, वही इसे गवाने में बस 5 मिनिट लगते हैं. अगर आप इस बारे में सोचोगे, तो चीजे अलग तरीके से कर सकते हों. धन्यवाद, अगर आपके पास अभी समय है, तो यह जिन्दगी बदल देने वाली विडियो जरूर देखे.